हाई फ्रेंट्स मैं हूँ डॉक्टर मुशर्राफ हुसेन और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हार्ट अटेक के बाद वो कौन-कौन सी टेक्नीक्स हैं जिनके दुआरा हम मरीज की जान बचा सकते हैं तो जब भी किसी मरीज को हार्ट अटेक के लक्षण आते हैं उसके लिए कुछ जाचे की जाती हैं बेसिक जाचों में ECG, इको काडियोग्राफी या ट्रोपाइटस से पता लग जाता है लेकिन एक कनफर्मेटरी जाच के लिए कि कितना ब्लॉकेज है उसके लिए हमें एक एंजियोग्राफी करनी पड़ती है और इसको बात में आर्टरी को खोलने में या आर्टरी को रिपेर करने में मदद मिलती है तो बात करते हैं कि angiogram को कैसे किया जाता है angiography करने के लिए मरेस की दो साइट से angiography की जा सकती है या तो यह जो जो कलाई की NUS होती है जिसको radial artery कहते है या यहाँ पे groin में जो femoral artery होती है उसके दूरू पहले एक needle डालते हैं और needle के पीछे से एक शीत या catheter insert किया जाता है और फिर heart को access किया जाता है यानि कि coronary artery तक पहुचा जाता है यानि कि guide wire साथ साथ जाता है और जब ये coronary artery तक पहुच जाता है तो इस guide wire को हम वापस निकाल लेते हैं और उसके बाद एक die को inject कर दिया जाता है जैसे die को inject कर दिया जाता है अब यह die coronary arteries में चली जाती है लेकिन अगर कहीं पर blockage होता है तो यह वहाँ पर narrow हमें दिखती है artery जिससे यह पता लग जाता है कि कौन सी artery में और कितना blockage है angioplasty कैसे होती है तो जैसे ही आपके doctor को यह पता लग जाता है कि इस coronary artery के इस area में blockage है फिर से यह जो guide wire पहले डाला हुआ था उस guide wire पे एक balloon के साथ फिर से इसको insert किया जाता है उस area तक जहां पे blockage है और जैसे यह wire with balloon इस blockage area तक पहुँचता है फिर इस balloon को inflate कर दिया जाता है और आप देख रहे होंगे जैसे यह balloon inflate होता है आटरी भी expand हो जाती है जिसकी वेज़से जो blood है वो आगे की तरफ जाने लगता है यानि कि blood supply normal हो जाती है और यही एक objective होता है इस procedure का जिसको हम balloon angioplasty के नाम से चानते हैं लेकिन balloon angioplasty के बाद फिर भी एक खत्रा बना रहता है कि कहीं फिर से blockage ना हो जाए यह artery की walls वापस फिर से नाके narrowing कर दे तो उसके लिए हमें वहाँ पर एक stand place करना होता है फिर से यह guide wire के साथ balloon के उपर इस stand को लगा के फिर से insert किया जाता है और जहां पर अभी इस artery को expand किया था वहाँ जाके जब फिर से हम balloon को inflate करते हैं तो यह stand भी उस balloon के साथ inflate होके जो coronary artery है उसकी wall से चिपक जाता है और वहाँ पर place हो जाता है इस तरीके से जो blockage था वो permanently रुख जाता है और इसका फिर से recurrence के chances भी काम हो जाता है उसके बाद जो guide wire है इसको वापस निकाल लिया जाता है और कुछ गंटों में इस sheet को भी निकाल दिया जाता है उसके बाद एक pressure bandage आपके यहाँ पे या तो जहां से भी शुरू किया और radial artery या femoral artery वहाँ पे एक pressure bandage लगा दिया जाता है जिसको अगले दिन निकाला जा सकता है इस तरीके से angiography या angioplasty का procedure पूरा हो जाता है angioplasty को PTCA के नाम से भी जानते हैं जिसको percutaneous transliminal coronary angioplasty के नाम से जाना जाता है hope यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको जाद से जाद लोग को share करें और अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को subscribe करना बिलकुल ना भोलें bell icon का बटन भी दबा लें so that आपको सारे इस तरह के informative वीडियो से हमें पे मिलते रहें thank you